मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल Vaibhava1। मित्रों, आज हम लोग बात करेंगे 11 फरवरी के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2075 मास चल रहा है माघ का, तिथि शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है, सोमवार का दिन है, नक्षत्र है अश्विनी, योग है शुभ और करण है तैतिल। ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोग बहुत समय से कुछ प्रयास कर रहे थे, कुछ नया करने का, कुछ अपना कार्य व्यापार शुरू करने का, कुछ नई एक आजीविका का साधन खोजने का, तो आज नए कारोबार में प्रवेश का अवसर आपको प्राप्त हो सकता है। ओम सौम्याय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। शेयर मार्केट में आप इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी ना करें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आपके अपने कार्य क्षेत्र में जो आपके हाथ की कला है, जिस विषय में आपको पारंगत हासिल है, आपको महारत हासिल है, उस क्षेत्र में आज आपको बहुत अच्छा लाभ, बहुत महत्वपूर्ण लाभ आज आपको मिले, ऐसी स्थिति आपके लिए बनती है। मानसिक रूप से कुछ परेशानियां घिरे रहेंगी, परंतु पॉजिटिव सोच के साथ, सकारात्मक सोच के साथ आप आसानी से इन परेशानियों से उबर पाएंगे। ओम स्कंदग्रजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और आज की तिथि में आप ट्रैवल ना करें, यात्रा ना करें तो ज्यादा अच्छा होगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए नया और बड़ा बदलाव आपके लिए संभव दिखाई देता है, तो तैयार रहना चाहिए आपको इस बदलाव को स्वीकार करने के लिए। अपने परिवार की जरूरतों को समझें और उसके अनुरूप आप काम करें। ओम स्तुति हर्षिताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। व्यापार में किसी के साथ पार्टनरशिप यानी साझेदारी नहीं करनी चाहिए। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए नया सामाजिक परिचय भविष्य में बहुत ज्यादा सहायक होगा। आपको समझदारी से काम लेने की आवश्यकता है। ओम स्थूल कंठाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। संपत्ति या उसके अलावा अन्यत्र कहीं निवेश की योजना हो तो उससे बचना चाहिए। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए नौकरी में उन्नति के संकेत प्राप्त हो सकते हैं। सेहत का ध्यान आपको रखना बहुत आवश्यक है। स्टूडेंट्स के लिए यह समय, विद्यार्थी वर्ग के लिए यह समय बहुत अच्छा कहा जा सकता है। ओम सर्वसिद्धि प्रदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और धैर्य का साथ आप बिल्कुल भी न खोएं। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आज वाहन आदि का सुख प्राप्त होगा। शेयर खरीदने और बेचने के लिए यह समय अच्छा कहा जा सकता है। दिन के आरंभ में आपके कार्य क्षेत्र में, व्यापार व्यवसाय में कुछ बाधाएं आ सकती हैं, लेकिन जैसे जैसे दिन प्रगति करेगा, दिन आगे बढ़ता जाएगा, सब चीजें ठीक हो जाएंगी। ओम सर्वात्मकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मांसाहार के सेवन और प्रयोग से आपको बचना चाहिए। तुला राशि।
तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए लक्ष्य को ध्यान में रख करके काम करने से आपको सफलता प्राप्त होगी। समय असमंजस में बीतने वाला है। प्रेम संबंधों में तनाव की स्थिति सामने आ सकती है। ओम सर्वसिद्धि प्रदायकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। घर आए हुए व्यक्ति को आप खाली हाथ विदा न करें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार में असंतोष की स्थिति रह सकती है। तनाव, लड़ाई झगड़े, वाद विवाद की स्थिति आज जन्म ले सकती है। परिवार का कोई महत्वपूर्ण फैसला आज आपके पक्ष में हो सकता है। ओम सर्वप्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और वाहन का प्रयोग बहुत तेज गति में आप न करें। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए किसी नए कार्य व्यापार के आरंभ की योजना बनेगी। नया व्यापार करने के लिए यह समय आपके पक्ष में उत्तम दिखाई देता है। अपना बहुमूल्य समय आपको प्रगतिशील कार्यों में लगाना चाहिए। अपने समय को आप यूं ही व्यर्थ न करें, नष्ट न करें। ओम सर्वतनयाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी भी व्यक्ति को रुपए पैसे आप उधार देने से बचें। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपका शत्रु पक्ष, आपका विरोधी पक्ष आप पर हावी हो सकता है, सचेत रहना चाहिए। वैवाहिक रिश्तों में यदि कोई परेशानी हो रही है, कोई बात बिगड़ती समझ में आ रही है, तो परिवार के बड़े लोगों की सहायता, मदद आपको जरूर लेनी चाहिए। स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव होता रहेगा। ओम समस्त जगदाधराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मांसाहार और मद्यपान के सेवन तथा प्रयोग से आप बचें। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्य के प्रति अरुचि रहने वाली है। क्रोध व झुंझलाहट से बचने के लिए शांतचित्त रहना चाहिए। विद्यार्थी वर्ग को पहले से कहीं अधिक मन लगा करके मेहनत करने की आवश्यकता होगी। ओम समाहिताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और क्रोध करने से आप बचें। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए शुभ समाचार प्राप्त होंगे, धन लाभ होगा। एक ही दिशा में की गई मेहनत से आपको बेहतर परिणाम मिल सकते हैं। ये समय थोड़ा सा रुकावटों भरा भरा हो सकता है। आपके काम में कुछ विघ्न, कुछ बाधा आ सकती है, उससे आपको निराश और हताश नहीं होना चाहिए। ओम सच्चिदानंद विग्रहाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और परिवार में भाई बंधु के साथ वाद विवाद करने से आप बचें। तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की। आज के महा उपाय में मैं आपको एक ऐसा मंत्र बताने जा रहा हूं जिस मंत्र का जाप करने से जब आप कुछ दिन इस मंत्र का जाप अपने घर में करते हैं, साल छह महीने इस मंत्र का जाप करते हैं, तो बड़े से बड़े वास्तु दोष भी घर के दूर हो जाते हैं। और ये जो मंत्र है ये वेदों की जो ऋचाएं होती हैं, ये वेद से लिया गया मंत्र है और वास्तु देवता के लिए वास्तु शांति में प्रयोग आने वाला ये एकमात्र मंत्र है। इस मंत्र से ज्यादा प्रभावशाली वास्तु के दृष्टि से कोई मंत्र, कोई साधना नहीं होती है। तो आइए जानते हैं क्या है ये मंत्र और किस प्रकार आपको इसका प्रयोग करना चाहिए।
अगर घर परिवार में रोग, अभाव, दरिद्रता, शुभ कार्यों में बाधा या असफलता से अशांति और वाद विवाद बना रहता है तो इसके पीछे काफी हद तक ऐसी संभावना होती है कि वास्तु दोष भी एक बड़ा आपके लिए कारण बन रहा हो। शास्त्रों के अनुसार वास्तु का अर्थ है जिस भूमि पर मानव सहित अन्य जीव रहते हों। इसमें घर, देवालय, महल, गांव, नगर, पुर आदि सभी शामिल होते हैं। इन जगहों पर सुख, समृद्धि, ऐश्वर्य और शांति के लिए न केवल वास्तुशास्त्र के अनुसार घर बनाना आवश्यक होता है, इसके अलावा वास्तु देवता की पूजा और उपासना भी बहुत ही शुभ मानी गई है। हम आपको आज वास्तु देवता की साधना के लिए, अगर घर में कोई वास्तु दोष है और हम बहुत ज़्यादा तोड़फोड़ नहीं कर सकते हैं, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि तोड़फोड़ कर देने मात्र से वास्तु दोष दूर हो जाता है, ऐसी गलतफहमी में मत पड़िए। आप जितना तोड़फोड़ करेंगे वास्तु भंग दोष उतना भयंकर आपको लगेगा। तो ऐसी स्थिति में आपको वास्तु दोष निवारण के लिए ही कोई उपाय खोजना पड़ेगा। अगर कोई बहुत बड़ा दोष नहीं है, खासतौर पर ईशान में अगर टॉयलेट जैसी कोई समस्या नहीं है, तो आप उसको बिना तोड़े भी ठीक कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहला काम क्या होता है, वास्तु देवता की नियमित रूप से पूजा आराधना। पौराणिक मान्यता के अनुसार अंधकासुर नामक राक्षस को मारते हुए, उसका वध करते हुए भगवान शंकर को बहुत परिश्रम करना पड़ा। भगवान, ऐसे में भगवान शंकर के मस्तक से कुछ पसीने की बूंदें जो है वो धरा पर गिरी, यानी भूमि पर गिरी, जिससे भयानक रूप वाला पुरुष जो है वो उत्पन्न हुआ। वह जगत को धीरे धीरे खाने लगा और आगे बढ़ा। तब भगवान शंकर व सभी देवी देवताओं ने उसे उल्टा करके भूमि में वास्तु पुरुष के रूप में प्रतिष्ठित कर दिया और उस भगवान ने यह आशीर्वाद दिया कि जो जो देवता जिस स्थान को पकड़ करके खड़े हैं वो देवता वहीं स्थापित हो जाएंगे और वो स्थान उसी देवता का स्थान माना जाएगा। इस कारण से वास्तु देवता के का जो स्वरूप है वह पूजनीय है। हम लोग जब वास्तु पदमंडल बनाते हैं तो वो एक तरीके से वास्तु देवता की ही आकृति होती है जिसको बना करके पूजा आराधना की जाती है। वास्तु देवता सभी देव शक्तियों का स्वरूप होने से नियमित पूजा पाठ आराधना करने से, विशेष मंत्र से अगर उनका ध्यान किया जाए तो उनकी कृपा से किसी भी प्रकार का कष्ट जीवन में जो होता है वो दूर होता है। और सिर्फ वास्तु देवता की पूजा कर लेने से समस्त देवी देवताओं की कृपा व्यक्ति को मिल सकती है, क्योंकि उसमें सभी देवी देवताओं की शक्तियां समाहित हैं। तो वास्तु देवता की जो पूजा है वो बिना तोड़फोड़ के वास्तु दोष निवारण के लिए बहुत ही कारगर मानी गई है। वास्तु दोष निवारण के लिए सबसे आसान प्रक्रिया ही यही है कि वास्तु देवता का जो मंत्र मैं आपको बताऊं, ये शास्त्रोक्त, ये वेदोक्त मंत्र है। ऋग्वेद में इसका रेफरेंस मिलता है और कहा गया कि इस मंत्र का जाप करा देने से कम से कम चौबीस हजार और ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना करा सकें, इक्यावन हजार, सवा लाख, पाँच लाख, जितना करा सकें उतना आपके कष्टों को दूर करने में ये सहायक होता है। तो वास्तु दोष मुक्ति के लिए इस मंत्र का चमत्कार बहुत ज़्यादा है।
नित्य प्रतिदिन इष्ट देवता की पूजा के दौरान हाथों में सफेद चंदन लगे हुए सफेद फूल और अक्षत लेकर के वास्तु देवता का ध्यान करें। और जो मंत्र मैं आपको बताऊं, ये वेदों का मंत्र है। इस मंत्र का ध्यान करके घर परिवार के सारे कलह, संकट और दोष दूर करने की कामना आप वास्तु देवता और समस्त देवी देवताओं से करें। पुष्प अक्षत इष्ट देव को चढ़ा करके धूप दीप दिखा करके आपको अपने घर में जो भी मंदिर में देवी देवता हैं उनकी आरती फिर आपको कर लेनी चाहिए। तो ये मंत्र कौन सा है? वास्तोष्पते प्रति जानी स्मान त्ववेशो अनमीवो भवानः यत्वे महे प्रति तन्नायु जुषन्नो नो भवदे द्विपदे शन चतुष्पदे। तो ये मंत्र यहाँ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। मैंने पहले भी अपने बहुत सारे टीवी शोज में इस मंत्र के बारे में चर्चा की है। ये बहुत ही चमत्कारी मंत्र है और वास्तु दोष निवारण के लिए जितने भी लोगों के घर में इस मंत्र का प्रयोग आज तक मैंने कराया, कम से कम दो तीन हजार तो वास्तु शांति कराई दी होगी, तो लोगों को उससे फायदा बहुत मिलता है। ऋग्वेद के इस मंत्र का अगर आप अर्थ समझना चाहें तो सरल शब्दों में इस मंत्र का अर्थ इस प्रकार है। हे वास्तु देवता, हम आपकी सच्चे हृदय से उपासना करते हैं। हमारी प्रार्थना को सुन करके आप हमें रोग, पीड़ा, कष्ट, दरिद्रता आदि से मुक्त करें। हमारी धन वैभव की इच्छा को पूरी करें। वास्तु क्षेत्र या घर में रहने वाले सभी परिजनों, पशु, वाहन आदि का शुभ और मंगल करें, हमारा कल्याण करें। इस प्रकार की भावना इस मंत्र की है। इसका अर्थ ये होता है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि इस मंत्र के प्रयोग से आप अपने घर में व्याप्त वास्तु दोषों से बहुत आसानी से मुक्ति पा सकेंगे। आपको करना यह है कि रोज रुद्राक्ष की माला पर 108 बार इस मंत्र का जाप आपको नियमित रूप से करते रहना चाहिए और साल दो साल आप इसको करते रहेंगे तो आपको उसके बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि मेरे YouTube चैनल पर आपको जो ज्ञानवर्धक जानकारियां, शास्त्रीय उपाय प्राप्त होते हैं वो आपको निश्चित ही पसंद आते होंगे। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर किया करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1। नमस्कार। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।